आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, आपके लिए खुशखबरी आ गई है। Income Tax का पोर्टल इतने दिनों से नहीं चल रहा था, तो मजबूरन गवर्नमेंट ने डेट को एक्सटेंड कर दिया है और ये सारी डेट अच्छी तरीके से एक्सटेंड हो चुकी है। अब किसी भी प्रोफेशनल को टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। और यहाँ पर इन्होंने प्रेस रिलीज निकाली है। ये प्रेस रिलीज आई है सात बजकर चौबीस मिनट पर। सर ये प्रेस रिलीज हमें कहाँ पर मिलेगी? सर ये प्रेस रिलीज आपको पीआईबी की साइट पर जाओगे, आप इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए जी, अब इसमें ड्यू डेट कौन कौन सी एक्सटेंशन हुई है, क्या है नई डेट, ये मैं आपको बता देता हूँ। इससे फायदा होगा या नुकसान होगा? मेरा मानना तो ऐसा है कि इससे नुकसान होगा प्रोफेशनल का। क्यों नुकसान होगा कि भाई जो हमारे एम्प्लॉय अभी बैठे हुए हैं ऑफिस में, जिन्हें हम सितंबर की सैलरी देंगे, अक्टूबर की, नवंबर की, उनसे हम क्या काम कराएं? अगर उनसे काम डेट आपने एक्सटेंड कर दी है तो काम तो कराना ही पड़ेगा ना, तो वो मैन पावर हमारी खाली बैठी है। लेकिन पोर्टल चल नहीं रहा तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर ड्यू डेट को एक्सटेंड करा है। एक बात इन्होंने सही करी है कि लास्ट डेट पर जाकर ड्यू डेट को एक्सटेंड नहीं करा, पहले से ही कर दी ड्यू डेट एक्सटेंड। तो क्या क्या ड्यू डेट एक्सटेंड हुई है एक बार जरा देख लो। ये सारी जो ड्यू डेट एक्सटेंड हुई है ये फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के लिए, मतलब कि बात करूं असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस के लिए एक्सटेंड हुई है। पहली बात, नॉर्मल आईटीआर को लेकर लोग बाग टेंशन में थे, प्रोफेशनल को लग रहा था कि अब लोग बाग नॉर्मल आईटीआर भरवाएंगे और हम पर पैसे आएंगे, लेकिन इस डेट को बढ़ाकर इन्होंने क्या कर दिया है, तीस सितंबर की ये ड्यू डेट थी, लेकिन इसे बढ़ाकर कर दिया गया है इकतीस दिसंबर, मतलब कि तीन महीने के लिए इसे बढ़ा दिया गया है कि आप अपनी नॉर्मल आईटीआर बिल्कुल आराम से तसल्ली से फाइल करना। अगर मैं बात करूं जिन लोगों का टैक्स ऑडिट होता है, तो भैया टैक्स ऑडिट की जो ड्यू डेट थी वो थी इकतीस अक्टूबर, लेकिन इन्होंने इसे बढ़ाकर कर दिया पंद्रह जनवरी। यहां पर आईटीआर की बात नहीं हो रही, यहां पर बात हो रही है टैक्स ऑडिट रिपोर्ट की, कि जिन लोगों को टैक्स ऑडिट रिपोर्ट फाइल करनी है उसकी जो ड्यू डेट है वो हो गई पंद्रह जनवरी। और अगर जिन लोगों ने अपनी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट फाइल कर रहे हैं, अगर उनकी आईटीआर की बात करूं तो उनकी आईटीआर की डेट हो गई पंद्रह फरवरी। मतलब कि पहले पंद्रह जनवरी का तक टैक्स ऑडिट रिपोर्ट करवाओ और फिर एक महीने के अंदर आईटीआर फाइल करो। आपको पता होगा कुछ लोगों का ट्रांसफर प्राइसिंग ऑडिट होता है अंडर सेक्शन नाइंटी टू ई। तो अगर किसी भी व्यक्ति का ट्रांसफर प्राइसिंग ऑडिट है उस केस में उसकी ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट की डेट हो गई है इकतीस जनवरी। और अगर ट्रांसफर प्राइसिंग वालों को अपनी आईटीआर भरनी है तो उसकी भी ड्यू डेट हो गई है अट्ठाईस फरवरी। तो यहां पर यह बात हमें समझनी है कि जहां पर टैक्स ऑडिट रिपोर्ट है उसके बाद उसकी आईटीआर के लिए एक महीने का टाइम हमारे पास है और टैक्स ऑडिट रिपोर्ट की डेट यहां पर पंद्रह जनवरी है और नॉर्मल के लिए आईटीआर की डेट इकतीस दिसंबर है। अब आपका सर ये क्वेश्चन होगा, जो रिवाइज रिटर्न की बात होती है, बिलेटेड रिटर्न की बात होती है, वो तो इकतीस दिसंबर को खत्म हो रही थी। नहीं भैया, वो इकतीस दिसंबर को खत्म हो रही थी, उसे बढ़ाकर इकतीस जनवरी कर दिया था, अब उसे बढ़ाकर इकतीस मार्च कर दिया गया है।
तो यहाँ पर इन्होंने ये रिलैक्सेशन भी दे दिया। अब सर इसके अंदर जो ये लिखा हुआ है एडवांस टैक्स का इंटरेस्ट लगेगा या नहीं लगेगा टू थर्टी फोर ए का, तो इसके बारे में हम क्या करेंगे, इसके बारे में पूरी केस स्टडी बनाकर आपको अपने सितंबर का एडिशन तो आपको मिल ही गया होगा मैगजीन का, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ सितंबर का एडिशन आपको कैसा लगा। लेकिन अक्टूबर का जो हमारा एडिशन आएगा उसमें पूरी केस स्टडी बनाकर आपको दिखा देंगे कि भैया आपने अगर इंटरेस्ट पे नहीं करा है तो क्या होगा, आपने एडवांस टैक्स कितना दिया है तो तब क्या होगा, एक लाख से कम है तो क्या होगा। ये सारी बातें हम अपने अक्टूबर के एडिशन में देंगे और ये सारी ड्यू डेट्स जो एक्सटेंड हुई है ये भी आपको सिस्टमेटिक फॉर्मेट में आपको देंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारी मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो भैया अभी सब्सक्राइब करा लो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके। सर एक बार सैंपल कॉपी दिखा दो कैसी होती है, सैंपल कॉपी भी आप इसी व्हाट्सअप नंबर पर मांग सकते हो। जिन लोगों ने हमारी मैगजीन ले रखी है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि आपको हमारी मैगजीन कैसी लग रही है और ये वीडियो आपको कैसी लगी। सर आज आपकी वीडियो में फेस नहीं आ रहा क्योंकि भैया मैं ऑफिस से छुट्टी करके घर पे आ गया था, तब ये यहाँ पर ये प्रेस ली जाइए, तो मैंने सोचा आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे दूं। छोटी सी वीडियो है, अपने मोबाइल नंबर में सबको शेयर कीजिए जिससे सब लोग टेंशन फ्री हो जाए। और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ये फायदा हुआ या नुकसान। मुझे तो कई बार ये नुकसान लगता है। नुकसान क्यों लगता है? क्योंकि हमारे ऑफिस में अभी तक स्टाफ जो है वो खाली बैठा था कि कुछ काम आएगा हम करेंगे, लेकिन डेट एक्सटेंड कराने से ये नुकसान हमारा हुआ है। इसका गवर्नमेंट को हर्जाना भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, ये भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि अगर तुम्हारी कोई गलती होती है तब तो तुम डेट एक्सटेंड कर देते हो, जब हम चाहते हैं कि डेट एक्सटेंड करो तब आप डेट एक्सटेंड करते नहीं हो। तो क्या ये गवर्नमेंट की गलती नहीं है? क्या गवर्नमेंट को पोर्टल सही नहीं करना चाहिए था डेट एक्सटेंड कराने से पहले? क्या गवर्नमेंट को कुछ रिलीफ नहीं देना चाहिए था? तो ऐसा गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए था या नहीं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। हालांकि भैया देखो गवर्नमेंट से बड़े तो हम है नहीं, इन्होंने जो ड्यू डेट एक्सटेंड करी है वो मैंने आपको यहाँ पर समराइज चार्ट में दे दी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा देना। अपनी नॉलेज अगर बढ़ाना चाहते हो तो आप हमारी Pen Drive Classes ले सकते हो, हमारी मेंबरशिप ले सकते हो। और आपने KJ Classes का ऐप तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, ऐप डाउनलोड करने के बाद आप उसमें छोटी मोटी वीडियो देख सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। Thank you for watching.